हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने यहाँ पे पाँच नंबर दिखाई दे रहे हैं, one two three four five. आपको जो नंबर अपनी ओर आकर्षित कर रहा है वो नंबर आपको आज सेलेक्ट करना है, चुन लेना है। उसके आधार पे ही आपकी रीडिंग आपको पता चलेगी। और रीडिंग का जो टॉपिक है वो है कोई भी एक नंबर, ठीक है? जो नंबर आपको अपनी ओर आकर्षित कर रहा है वो नंबर आप चुन लीजिए और किसी का नाम सोचकर, ठीक है? कोई भी इंसान जिसके बारे में भी आप जानना चाहते हैं कि वो आपके लिए क्या सोचते हैं, उनके मन में आपके लिए क्या है, ठीक है? अच्छी फीलिंग है या बुरी फीलिंग है या कुछ नहीं है। तो ये जो रीडिंग टॉपिक है ना, ये उन लोगों के लिए भी है जो लोग अपने किसी दोस्त के लिए देखना चाहते हैं, ठीक है? या फिर आप अपने लव पार्टनर के लिए देखना चाहते हैं या फिर किसी पर्सन के लिए, वो फीमेल भी हो सकता है, फीमेल फीमेल के लिए भी देख सकती है, मेल मेल के लिए भी देख सकते हैं। तो बस इस रीडिंग को क्या है ना कि आपको ये पता चलेगा कि सामने वाला इंसान जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, जिसका नाम लेकर आप नंबर को चुने हैं, वो इंसान आपके लिए अपने मन में क्या रखता है, कैसा भाव रखता है। तो ये चीज़ है आज का टॉपिक, आप समझ गए होंगे। आपको पांचों नंबर में से किसी एक नाम को नाम सोचिए और किसी एक नंबर को चुन लीजिए। ये तो हो गई रीडिंग के टॉपिक की बात। और एक बात और जो कहना बहुत ज़रूरी है कि ये एक तरह की जनरल रीडिंग होती है, सामान्य रीडिंग होती है, पर्सनल रीडिंग नहीं है तो मैं गारंटी आपको नहीं दे सकती हूँ। आप चाहें तो इसको एक एंटरटेनमेंट के तौर पे भी देख सकते हैं, ठीक है? आपके ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं है कि आप मेरी बातों को मानें, आपकी अपनी इच्छा है। आपको अगर लगता है कि मानना सही है तो मानिए, आपको लगता है कि नहीं सही है तो आपकी इच्छा, ठीक है? तो ये कोई प्रेशर नहीं है, आप इसको एक मनोरंजन की तरह भी देख सकते हैं, एंजॉय कीजिए। अगर आपसे कनेक्ट होता है तो अच्छी बात है, नहीं कनेक्ट होता है कोई बात नहीं, सेम टॉपिक पे आपको बार बार वीडियो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है? तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उम्मीद करते हैं कि आपने सारा पॉइंट अपना क्लियर कर लिया होगा कि रीडिंग क्या है, टॉपिक क्या है, किसके साथ कनेक्ट होगा, किसके साथ नहीं कनेक्ट होगा। अभी इन पांचों नंबर को बहुत ध्यान से देखिए। और हाँ, आप चाहें तो एक से ज़्यादा इंसान के बारे में भी जानना चाहते हैं कि उनके मन में आपके लिए क्या है, तो आप डिफरेंट डिफरेंट इंसान के लिए डिफरेंट डिफरेंट नंबर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है? जैसे कि आपने पहला नंबर चुन लिया किसी के लिए, दूसरा नंबर किसी के लिए, ठीक है? ऐसे ऐसे करके भी आप चुन सकते हैं और देखिए आपसे कनेक्ट होता है या नहीं, क्योंकि आपको पता है कि सामने वाला पर्सन कुछ हद तक तो इंसान को पता होता है ना कि वो आपके बारे में क्या राय रखता है, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो। आपके सामने यहाँ पांच नंबर है, बहुत ध्यान से पांचों नंबर को देखिए। उसके बाद हम आएंगे रीडिंग पे। तो चलिए, अब तक तो आपने अपना नंबर चुन लिया होगा और हम यहाँ कार्ड को थोड़ा सा मिक्स करेंगे।
तो ये हैं पाँच नंबर के पाँच कार्ड्स, ठीक है? ये फाइव नंबर जो आपने अभी देखे हैं, ये पाँचों कार्ड्स उन्हीं नंबर्स के हिसाब से हैं। अब आपको बस इस रीडिंग को सुनना है और देखना है कि आपसे कितना कनेक्ट हो रहा है, ठीक है? अब ये रीडिंग के ऊपर है, देखते हैं कैसी रीडिंग आती है। टॉपिक आपको पता ही है कि वो इंसान आपके बारे में क्या सोच, क्या उम्मीद, क्या कुछ रखता है अपने मन में। पहला नंबर जिन लोगों ने भी चुना है, आइए देखते हैं। देखिए, आपके पर्सन जो है, जिसके बारे में भी आप सोच रहे हैं, जिसके बारे में भी आपने ये नंबर चुना है, कहीं ना कहीं ये इंसान आपको एक थोड़ा सा ऐसा नेचर का इंसान समझता है जो थोड़ा घमंडी है, जो अपनी बात को ही मनवाने में लगा है, जिद्दी इंसान है, ऐसा इंसान है जो अपनी आपको ही सामने, अपने आप को ही सही समझता है, दूसरों की बातों को नहीं समझता है, नहीं सुनना चाहता है, एक ज़िद्दी इंसान है, एक ज़िद्दी स्वभाव है। लेकिन साथ में वो आपके लिए ये भी मन में रखते हैं कि आप एक बहुत ज़्यादा एक ऐसे इंसान हैं जो हर काम को आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं, आपके अंदर वो क्षमता है, आपके अंदर वो काबिलियत है। तो एक तरीके का एक बहुत ही मजबूत मजबूत जो हम कहते हैं पर्सनालिटी आपकी, वो अपने मन में रखते हैं कि आप एक ऐसे व्यक्तित्व, बहुत ही कठोर व्यक्तित्व वाले इंसान हैं जिसे कोई बहला फुसला नहीं सकता, जिसे कोई बदल नहीं सकता है, जो अपने ही पॉइंट पे है तो वो हट नहीं सकता है, चाहे वो, चाहे कितना भी करीबी कोई इंसान उसके क्यों ना हो, चाहे कितना ही हितैषी इंसान क्यों ना उसे कह दे कि ये काम मत करो, मत मत करो मत करो, आप नहीं बदलेंगे। तो एक बहुत ही मजबूत, एक बहुत ही कठोर पर्सनालिटी ये इंसान समझता है आपको, ठीक है। और एक थोड़ा घमंडी नेचर भी समझता है थोड़ा सा, ठीक है। हो सकता है कि आप ऐसे हो, आप ऐसे जगह काम करते हो, पढ़ाई लिखाई होता है ना इंसान कि देखने में बहुत खूबसूरत होता है तो इंसान को थोड़ी सी घमंड होता है, पढ़ने में अच्छा होता है, अच्छे घर से होता है, ठीक है, तो हो जाता है, ये तो नेचर है, नेचर है तो इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ये जो इंसान था जिसके लिए भी आपने चुना, ये सोचते हैं आपके बारे में ऐसा। आइए देखते हैं सेकेंड नंबर।
तो जिन लोगों ने भी सेकेंड नंबर चुना है, उनके लिए यही है कि ये जो इंसान है, आपके लिए मन में रखते हैं कि आप एक बहुत ही दुखी इंसान हैं। आपको हमेशा एक सहारे की ज़रूरत होती है, आप कोई भी काम खुद से नहीं कर सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा अपने आप में एक हताश इंसान हैं, जिसमें एक आत्मविश्वास की कमी है, निराश इंसान है, हताश इंसान है। आपको हमेशा सहारे की ज़रूरत होती है। आप हमेशा दूसरों के ऊपर, ठीक है, आश्रित है। आप कोई कार्य अपने से नहीं कर सकते हैं। थोड़ी फीलिंग इनकी आपके लिए एक दया भाव वाली भी है, थोड़ी दया भी आती है, कभी-कभी झुंझलाहट भी आती है कि ये कैसा इंसान है। तो एक मिक्स फीलिंग इस इंसान की है, लेकिन कहीं ना कहीं जो एक मेन जो फीलिंग वो यही है कि ये इंसान आपको बहुत एक निराश इंसान समझता है, सहारा आपको देना चाहता है ये इंसान। आपको अगर आपके लिए लेके मन में थोड़ी गुस्सा भी है ना, तो वो उसको कंट्रोल रखता है कि छोड़ो जाने दो, उस पर गुस्सा नहीं करते, ठीक है, ये तो पहले से ही दुखी इंसान है। तो एक दुखी इंसान की छवि उनके मन में है आपके लिए, ठीक है, जो भी इंसान है। तीसरा नंबर जिन लोगों ने भी चुना था, तो मस्त मौला टाइप का इंसान समझते हैं आपके पर्सन। तो इन दोनों नंबर को हम थोड़ा साइड में करते हैं, ठीक है। तीसरा नंबर जिनका था, एक मस्त मौला जैसे इंसान होता है जो किसी की नहीं सुनता है, अपने ही आप में मग्न है, चाहे गलत कर रहा है चाहे सही कर रहा है, कुछ नहीं पता है उसको, अंधेरे में तीर चला रहा है और सपने बहुत बड़े बड़े हैं, काम कुछ नहीं है। <laughs> तो ऐसा सोच है इंसान का कि बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन रिजल्ट कुछ नहीं है, और देखते हैं कि जो आप कहते हैं वो कब ठीक आप करते हैं। तो एक ऐसी छवि बनी हुई है ये इंसान आपके बारे में। ये तो जानता है कि ये इंसान बहुत कुछ करना चाहता है लेकिन करता कुछ नहीं है। एक आलसी स्वभाव भी ये आपको समझते हैं कि एक आलसी स्वभाव है, किसी की सुनते नहीं है, और वो ये भी समझते हैं कि किसी की सुनते नहीं है, इससे इनको नुकसान भी होता है। ज़िद्दी इंसान है, मनमौजी इंसान है, खुश रहने वाले इंसान है, टेंशन लेने वाले इंसान नहीं है। ये सारी फीलिंग है इनके अंदर, ठीक है। आइए देखते हैं नंबर फोर। नंबर फोर, आप जिसके लिए भी कार्ड चुने हैं वो इंसान आपको बहुत अच्छे से जानता है। आपकी वो वाली फीलिंग जो आप किसी के सामने जाहिर नहीं होने देते हैं, वो वाला नेचर, वो वाला दर्द, वो वाला दुख जो आप किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं, ये इंसान बहुत अच्छे से आपको जानता है। आपके जीवन की जो भी समस्या है ये बहुत अच्छे से समझते हैं, आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। वो सच में जानते हैं कि आप सच में दुखी हैं लेकिन आप दिखाते नहीं हैं। आप एक ऐसे इंसान हैं जो लोगों के सामने बहुत खुश रहते हैं, ठीक है। ये इंसान अगर मैं कहूँ तो ये जो भी हो, अगर आपका लव पार्टनर है या फिर आपका दोस्त है या फिर आपके कोई रिश्तेदार है, जो भी हैं, ये आपको बहुत अच्छे से जानते हैं और हमेशा आपके लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं, चाहे उनकी जितनी भी क्षमता हो, लेकिन चाहते हैं कि वो आपको खुश रखें। ये आपको बहुत अच्छे से जानते हैं। नंबर फोर, ठीक है। नंबर फाइव, तो जिन लोगों ने भी नंबर फाइव चुना है, आपके जो पर्सन है, अभी आपको ये पूरी तरह से समझ नहीं पाए हैं। इनको बहुत ज़्यादा आपको लेके कंफ्यूजन है। कभी आपको ये बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छा समझते हैं, कभी लगता है कि आप थोड़े घमंडी नेचर के हैं, कभी उन्हें लगता है कि आप बहुत ही अच्छे इंसान हैं। सॉरी फ्रेंड, हम यहाँ थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गए। एक ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा अपने आप में आत्मविश्वास रखता है, जो किसी के लिए बदल नहीं सकता है। ये आपको और जानना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन ये अभी तक आपको जान नहीं पा रहे हैं। अभी इनको वक्त लगेगा आपको समझने में। नंबर फाइव, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.